ये तपस्या का संगठन है इसको अगर आप तपस्या में लगाते हैं तो इसकी एनरजी बढ़ती है बीजेपी पूजा का संगठन है उसको अगर आप पूजा में लगाएंगे उसमें स्टेंट आती है अब बीजेपी अब पूजा दो तरीके के होती है पूजा नॉर्मली होती है कि भाई मैं भगवान के पास जाता हूँ और मैं उनसे कुछ बंगता हूँ मगर इनिशिटिव जो पूजा करता है उसका होता है ठीक है? RSS की पूजा अलग है RSS चाहता है कि फोर्सिबली उनकी पूजा हो मोदी जी चाहते है इसलिए वो आपसे नहीं मिलते है कि फोर्सिबली उनकी पूजा हो और देश में सब लोग उनकी पूजा करें उसका response एक ही हो सकता है उसका response तपस्या ही हो सकता है और कोई response नहीं हो सकता है और इसलिए ये जो यातरा है ये बहुत successful है क्योंकि इसमें सिर्फ Congress Party तपस्या नहीं कर रही है सिर्फ एक व्यक्ती तपस्या नहीं कर रहा है इसमें लाखों लोग तपस्या कर रहे है और इस यातरा का message यही है कि जो मैंने अभी आपको बोला आजवा आपने रोड मैप की बात पूछी कि इस देश में तपस्या की respect होनी चाहिए skills की respect होनी चाहिए काम की respect होनी चाहिए Congress Party यह कहती है historically यह कहा है और BJP कहती है RSS कहती है कि नहीं भया तपस्या की कोई respect नहीं होनी चाहिए जो हमारी पूजा करेगा उसकी respect होगी